Hello friends, hi to all my fans and all the students who have been watching all my video lectures across the YouTube. आज आप देख रहे हैं, मैं अकेला नहीं हूँ. मेरे साथ मेरा class 12th का batch है और मेरे साथ मेरे सबी students हैं और आज की ये तारीक 29th of October 2018 थोड़ी सी special है. आप सोचने होंगे कि मैं classroom में क्यों नजर नहीं आ रहा, मेरे पास marker क्यों नहीं है और मेरे पास board क्यों नहीं है. In fact, आज आज आपको मैं कोई theory का topic नहीं पढ़ाने वाला हूँ. आज हम लोग जो करने वाले हैं, in fact, मैं अपने सभी students के साथ हूँ. मेरे कुछ students मेरे साथ हैं, जो आज हम एक practical करने वाले हैं, and practical हमारे syllabus का ही है. आप ये सोचें कि practical syllabus का नहीं है, ऐसा नहीं है. मैं इससे पहले भी आपको कोई सारी चीज़े practical की रूप में दे चुका हूँ. और concepts को easy बनाने के लिए, ये एक और effort है मेरी तरफ से. तो class 12 के सभी students को बता दूँ, कि हमारा सबसे last chapter है physics का, जिसका नाम है communication. और communication no doubt is a completely theoretical topic, numericals बहुत कम आते हैं, लेकिन उसमें जानने वाली चीज़े, उसमें बताये जाने वाली चीज़े, उसमें सीखे जाने वाली चीज़े, एक तरह से पूरी practical है. और आज 29th October, NASA अपने 60 years celebrate कर रहा है, और क्योंकि NASA अपने 60 years celebrate कर रहा है, तो NASA is basically using the satellite of ISS, that is International Space Station, and sending its signals across the globe. और आज सुबह मैं अपने सभी students के साथ, NASA की तरफ से, satellite के जरीए, radio frequency की form में, बेज़े जाने वाले signals को capture करने के लिए, decode करने के लिए, एक practical करने जा रहा हूँ. और आज हम लोग कई सारे setup का इस्तमाल करेंगे, हमारे साथ Mr. Sunil है, जो की हमारे पूरे के पूरे इस event के organizer है, जो की expert है, एक बहुती अच्छी technical knowledge के साथ, बहुती बहतरीन ग्यान के साथ, और आप देख पा रहे हैं, that right now he is arranging the entire setup, so Sunil sir, say hi to all, hello, and Sunil sir हमारी तरफ से सारा का सारा setup arrange करेंगे, हमारी help करेंगे, अगर मैं theory का master हूँ, तो वो मेरे साथ practical के master है, आप देख रहे हैं, यहां हमने अपना पूरा setup त्यार करके रखा है, and पूरी हमारे पास wiring है, and let me show you, यह हमारा एक transmitter है, आप देख पा रहे हैं, यह एक transmitter है, जो हम लोग receiver के तोर पे भी इस चार satellites को decode कर रहे हैं, हम लोग Russian satellite का weather study करेंगे, उसके लावा हम लोग ham radio के अंदर radio frequency वाली satellite को decode करेंगे, plus the most important, जिस event के लिए आज हम लोग gather हुएं, मैं यहां सभी अपने students के साथ gather हुआ हूँ, और सबसे important चीज जो आज हम करेंगे, that is basically decoding the picture sent by NASA, और इस वीडियो के last म आप देखेंगे, कि मैं आपके साथ वो picture भी share करूँगा, कि actually मैं साथ समंदर पार तो नहीं कहना चाहिए, नजाने कितने आसमानों दूर हमने एक चीज को decode किया है, और satellite signals के connection को हमने अपने पास capture करने की कोशिश करी है, पूरा setup हम लोग त्यार कर रहे हैं, so मैं आपको बहुत फटा-फट जल्दी से इस बात को खतम करते वे ये कहना चाहूंगा, कि आप इस बात को समझने की कोशिश कीजेगा, और समझने की कोशिश कीजेगी कैसे, जो radio frequency का signal है, वो लोग हम लोग decode करेंगे, हाला कि इसको समझाने के लिए काफी लंबा समय चाहिए, कभी आपको भविश्य में समझाऊंगा, अभी सिर्फ दो बातों में बात कह देता हूं, आप स्कूल की assembly में, माइक का इस्तमाल करते हैं, हेलो बोलते हैं, आप बोलते हैं हेलो हैं, वो sound signal होता है, speaker से तो भाहर निकलता है, वो भी sound signal होता है, लेकिन बीच में जो तार होती है, उसमें तो hello, hello, hello नहीं जाता है, वो तो electrical signal है, इसका मतलब की sound signal को electrical signal में convert किया रहा है, communication chapter में पढ़ेंगे, एक device होता है, जिस हम कहते हैं, transducer, transducer plays a very, very important role in converting one form of signal to other form of signal, आज हम वही करने जा रहे हैं, NASA के तरफ से बेशे जाने वाली picture को, जो कि एक picture signal होगा, वो लोग उस picture signal को convert करेंगे, sound signal में, and sound signal की जो frequency होगी, that will match up with the frequency of radio frequency, and that radio frequency will be decoded by us, and we'll try to see कि हमें क्या मिला, so stay tuned, जो आपको मैं बताने जा रहा हूं, और वो सब चीजे जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूं, हम देखते हैं कि कैसे चीजे करेंगे, आप ध्यान दीजेगा, आप चीजों what we are going to do, and get in touch with every practical exposure, और हां, ये एक hobby है, सिर्फ मैं ये कहूं कि आप जान रहे हैं इस चीजे को, क्योंकि आज मैंने किया, आप Google कर सकते हैं, आप Internet पर जा सकते हैं, आप सीखने की कोशिश कर सकते हैं, it's a ham radio hobby, all over globe पे बहुत सारे लोग radio frequency से communicate करने की कोशिश कर रहे हैं, औ और अगर आपको अपने नजदी की एरिया में कोई भी व्यक्ति ऐसा मिलता है, जो आपकी help कर सकता है, radio frequency को decode करने में, तो महका मत गवाईएगा, चानते हैं, जा की क्या होने हैं, अपकी कर दो, आपकी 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 कर दो, आपक कर दो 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 दो प्रॉ़ाव आप सुनाओं या जिस नहीं में निस बड़ है? आप सुनाओं único से नहीं में जाए परेंगा को बड़ा है मैं पर यूदी को मुच्त है जो आप सबस्क्राइए भी नेले, हैं वप्याझ मुड़ारी prepared वागस ।ोिम व्यापलोपी छेम Lewis को दोतो हुआ I'm मुप पस्ते है, लोको नहीं फूम सबगया है, एक हुटस्ते हैं झाते हैं, जो रह रहाओद है जो सतलाइड से बिडिस यचार को झाते हैं, जो वो रहें इन हुटसूजा है, जो हम इन खार बखनी कर सब्सक्किराइट करें, जो अगा पर का टूम्हाओद यूटस्ति प में पन्हेर बूट जढ़न है नहीं है कर दूट सोपना है में सब्सक्क हाई कर दो ही कि लिव जिए। इन सब में बेढ रगार वजिए इन सब्सक्तिंग कर दो थो डिष को असा नहीं है रखत व को में नाफ मैं और आप नुट को राजब को साफ्या भाज। एख तो रहली है नाफ प्राजाभाउ लॉट हुए भाजब नाफ गुटेशक है वे दो काव लॉट है भाज। है दॉट है हुआ रधन्हों कि अर मयान भालव मोगमन पानाल हुआ है वह कर दो लगन कि जाता है हुआ है पर यद्लिग वह कर दो दो कि यद दो सुपिंग आगे जी जो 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 कियो आगे जहाए यह बढ़ी आई है Hob wor esemp teaching this is the image that we have been able to capture you can have a look a clear image we have been able to capture just now sent by NASA and we are just trying to capture the second image